नमस्कार दोस्तों, मैं sonu और आप देख रहे हैं technical sonu tech channel. दोस्तों, आज मैं आपको Coman bathroom में Pipe fitting को प्रॉपर तरीके से करना सिखाऊँगा। Coman bathroom में दोस्तों प्रॉपर तरीके से Cpvc pipe को कैसे फिट किया जाए ताकि जो है इसमें प्रेशर काफ़ी बढ़िया आए और इन फ्यूचर दोस्तों उसमें ब्लॉकेज ना आए। और उसके साथ दोस्तों Coman bathroom में जितना भी पॉइंट होता है, जैसे Shower हो गया, गीजर हो गया, Wash basin का पॉइंट हो गया, इंडियन सादा सीट के लिए टैप का पॉइंट हो गया, फ्लश का पॉइंट हो गया, टैप का पॉइंट हो गया, ये सब का दोस्तों टाइल्स के फ्लोर से हाइट, आपको प्रॉपर हाइट उसका कितना रखना है, ये सब की कंप्लीट जानकारी के लिए आप लोग इस video को लास्ट तक देखते रहिए। और channel पे नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी आगे आने वाली सभी नई video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। तो दोस्तों अब चलिए मैं आपको सिखाता हूं कि Coman bathroom में Pipe fitting को प्रॉपर तरीके से कैसे किया जाता है। अब देखिए दोस्तों, अभी जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ये Bathroom का एंट्रेंस वाला जगह है। पीछे देख सकते हैं ये Bathroom वाला एरिया दिखाई दे रहा है, Coman bathroom है। यहाँ पे मैं आपको बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर सकूँ इसलिए मैं पूरा Cpvc pipe को प्रॉपर फिट कर दिया हूँ। आप लोग video में कंटिन्यू बने रहिए, लास्ट तक देखते रहिए, सब कुछ मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ से देखिए ऊपर देखिए यहाँ पे दो Pipe दिखाई दे रहा है। ये वाला जो है दोस्तों एक इंच का पाइपलाइन है, देख सकते हैं। यहाँ पे डबल फोर्टी फाइव लगा के इस तरह से इसको मैं निकाल दिया हूँ ऊपर। ये वाला जो है कोल्ड वाटर है, यानी कि टैंक में जाके कनेक्ट होगा। उसके बाद ये वाला जो देख रहे हैं आप दोस्तों, ये मोटर वाला पाइपलाइन है, बाईपास होके कनेक्शन आया है, ऊपर से Bathroom में दिया गया है मोटर वाला पॉइंट। मोटर का पॉइंट क्यों दिया जाता है अभी आगे मैं आपको बताऊंगा video में। देख सकते हैं दोनों पाइपलाइन इस तरह से नीचे आया। ये जो बीच में आप देख रहे हैं दोस्तों थ्री फोर का Pipe, ये Shower वाला Pipe है। देखिए यहाँ पे इस तरह से नीचे आया। आप देखिए यहाँ पे एक 45 देखिए, उसके बाद यहाँ पे दे दिया मैं one by one by two का ब्रास एल्बो। ये जो है दोस्तों मोटर वाला पॉइंट हो गया है। यहाँ पे एक टैप लगेगा, मोटर का पानी इसमें आएगा। तीन टैप यहाँ पे आप देख सकते हैं लगा हुआ है, ये मोटर वाला हो गया। उसके बाद दोस्तों ये है कोल्ड वाटर, यानी कि टैंक वाला जो सप्लाई है वो यहाँ पे आएगा। उसके बाद ये वाला जो आप देख रहे हैं ये थ्री फोर का Pipe है, यानी कि हॉट वाटर गीजर से जो पानी आएगा, गर्म पानी, वो यहाँ पे आएगा। तो तीन टाइप हो गया यहाँ पे। इसका हाइट मैं अभी आपको बताऊंगा, इसका और ये कंसील्ड का Shower का हाइट कितना रखना है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। देखिए यहाँ पे इस तरह से आगे आया, उसके बाद टी लगा के इसको मैं यहाँ पे कनेक्ट कर दिया हूँ, रिड्यूस कर दिया हूँ ऊपर से, समझिए। देखिए यहाँ पे ये कोल्ड वाटर है, टी लगा के दोस्तों यहाँ पे दे दिया मैं गीजर का पॉइंट। देख सकते हैं गीजर का पॉइंट राइट साइड में कोल्ड वाटर है, लेफ्ट साइड में हॉट वाटर है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे एक ज़रूरी बात मैं आपको बताता हूँ, आप लोग ध्यान से समझिए। ये जो दोस्तों गीजर का पॉइंट बनाया गया है, राइट साइड में आपको कोल्ड वाटर रखना है, लेफ्ट साइड में हॉट वाटर रखना है। और ध्यान रखना है दोस्तों, विशेष ध्यान आपको ये रखना है कि दोस्तों जो गीजर का पॉइंट है ना, इनलेट में दोस्तों आप किसी भी साइज का Pipe रखिए, पौना इंच, एक इंच, डेढ़ इंच, दो इंच, सवा इंच, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों ये जो हॉट वाटर वाला Pipe है ना, यानी कि गीजर से जो गर्म पानी आएगा उसके लिए जो Pipe आप डालेंगे उसको आपको थ्री फोर का या फिर आधा इंच का Pipe रखना है, एक इंच का इसमें नहीं रखना है। आप देख सकते हैं एक इंच का मैं डाला हूँ कोल्ड वाटर के लिए, और हॉट वाटर आउटलेट के लिए आप मैं डाला हूँ यहाँ पे पौना इंच का Pipe. अब अगर आप यहाँ पे एक इंच का Pipe लगाएंगे तो देखिए क्या होगा, पानी पहले स्टोर होगा उसके बाद गिरेगा। वो इसलिए क्योंकि दोस्तों गीजर का जो आउटलेट होता है ना वो आधा इंच का होता है। पानी का जो फ्लो होता है गीजर वाले टैंक से आधा इंच उसमें जाता है और आधा इंच ही वहाँ से आउटपुट होता है। ऐसे में यहाँ पे अगर आप एक इंच का Pipe लगाएंगे, देखिए मेरे हाथ में एक इंच का है, देख सकते हैं इसके अंदर डाया काफ़ी ज़्यादा है, आधा इंच का डाया कम होता है। तो इसमें पहले पानी भरेगा उसके बाद गिरेगा, भरेगा गिरेगा, यानी कि स्टोर होगा फिर गिरेगा। इसलिए प्रेशर इसका हॉट वाटर का कम ज़्यादा करके आएगा। इसलिए आपको ध्यान रखना है गीजर के पॉइंट में दोस्तों हॉट वाटर में आपको आधा इंच या फिर पौना इंच का Pipe लगाना है। कोल्ड वाटर में किसी भी साइज का लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये गीजर का पॉइंट हो गया। हाइट दोस्तों मैं बता देता हूँ गीजर का, इसका आपको रखना है कम से कम छः फीट, मैक्सिमम सात आठ नौ रखिए, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पे दोस्तों आप चाहे गैस गीजर इंस्टॉल कीजिए या फिर इलेक्ट्रिक गीजर लगाइए, कोई भी दिक्कत नहीं है। देख सकते हैं स्पेस यहाँ पे भरपूर है। देखिए यहाँ पे गीजर का जगह है, यहाँ पे गीजर आ सकता है, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ पे साइड में भी गीजर आ सकता है, Shower यहाँ पे है। तो दोस्तों ये हो गया गीजर का पॉइंट। अब देखिए इस तरह से आगे आ रहा है। ये दोस्तों टैंक वाला लाइन हो गया, ये हॉट वाटर हो गया। एल्बो देखिए इस तरह से मैं नीचे लिया। अब देखिए यहाँ पे आ गया कोल्ड वाटर। टी देखिए इसको मैं रिड्यूस कर दिया, एक इंच का Pipe है ये। अभी दोस्तों पूरा फिटिंग एक इंच से हुआ है और ऊपर जाके इसको मैं सवा इंच या फिर डेढ़ इंच से रिड्यूस करूंगा ताकि जो है प्रेशर यहाँ पे ज़्यादा आए। देखिए फिटिंग प्रॉपर हुआ है। ये जो डिज़ाइन मैं बनाया हूँ इसी तरह से आपको Pipe fitting करना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि पूरे Bathroom में कहीं भी किधर से भी Pipe को घुमा लूँ तो उसमें दोस्तों प्रेशर भी कम हो जाता है और इसमें कुछ भी होल करना हुआ, कुछ फिट करना हुआ तो Pipe में होल भी हो जाता है। देख सकते हैं ये पूरा एरिया जो है ना यहाँ पे पूरा खाली है। इधर भी जो आप देख रहे हैं पूरा स्पेस खाली है। Pipe fitting सिर्फ इसी एरिया में यहाँ पे प्रॉपर मैं फिट किया हूँ, देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे कोल्ड वाटर में दोस्तों टी लगा के इसको मैं रिड्यूस किया, यहाँ पे पुश दे दिया हूँ मैं एक बाई पौना का, देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से अब ये पौना हो जाता है। यहाँ पे पौना का टी दिया, उसके बाद नीचे लिया मैं इतना टुकड़ा दिया, फिर यहाँ पे दे दिया three four by one by two का ब्रास एल्बो। ये दोस्तों कोल्ड वाटर के लिए हो गया, एक टैप लगेगा यहाँ पे। उसके बाद ये लाइन जाता है Shower को, देख सकते हैं टी में टुकड़ा लगा के। उसके बाद यहाँ पे ब्रास एम टी ए में दिया हूँ। और ध्यान रखना आपको जीरो स्पेस वाला फिटिंग बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो रिपेयर करने में दिक्कत आएगा। देख सकते हैं यहाँ पे इतना स्पेस में दिया हूँ ताकि कट के रिपेयर हो जाए। यहाँ पे ब्रास एम टी ए दिया हूँ मैं, ध्यान रखिए पीवीसी थ्रेड का एम टी ए आप मत यूज करिए। ब्रास एम टी ए लगाएंगे तो भले ही कॉस्टली है लेकिन ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब देखिए यहाँ से दोस्तों ये लाइन ऊपर को जाता है। देखिए यहाँ पे दे दिया मैं Shower का पॉइंट। Shower का जो पॉइंट है दोस्तों इसका हाइट मैं आपको बताता हूँ, कम से कम छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम सात रखेंगे। सात फीट रखने का फ़ायदा ये है दोस्तों कि छः फीट के भी कोई अगर आदमी है तो उनको भी नहाने में दिक्कत नहीं होगा। और अगर छः फीट पे Shower का पॉइंट अगर आप रखते हैं तो अगर छः फीट का कोई आदमी है तो उसको नहाने में दिक्कत होगा, Shower का इंटरेस्ट उसको नहीं मिलेगा। इसलिए सात फीट पे रखिए इसको। अभी ये Bathroom का छत ही दोस्तों ये सात फीट है। सात फीट से देख सकते हैं इसको मैं चार इंच नीचे ले लिया हूँ ताकि जो है वॉल Shower है इंस्टॉल करने में दिक्कत ना हो। ये Shower दोस्तों वॉल Shower मैं दिया हूँ, अगर आप चाहें तो सीलिंग Shower भी यहाँ पे लगा सकते हैं।
Shower का पॉइंट हो गया, कम से कम हाइट छः फीट, मैक्सिमम सात फीट। देखिए यहाँ पे कंसील दिया गया है। अब देखिए ये जो कंसील्ड है दोस्तों, ओरिजिनल कंसील्ड है, जगुआर एस सॉरी एस्को बाई जगुआर है, ठीक है। एस्को कंपनी ने बनाया है, जगुआर की इसकी मार्केटिंग है। यहाँ पे देख सकते हैं ये लगाया गया है एस्को का है, ताकि जो है प्रेशर डिक्रीज ना हो Shower के लिए, प्रेशर काफ़ी बढ़िया आएगा। अब इस तरह से यहाँ पे कंसील लगा के ऊपर Shower में दे दिया, नीचे में एक पॉइंट दे दिया कोल्ड वाटर के लिए। ये मोटर का हो गया, ये कोल्ड वाटर हो गया, और ये जो आ रहा है दोस्तों ये हॉट वाटर के लिए हो गया। तीन टाइप यहाँ पे लग गया है, हॉट वाटर, कोल्ड वाटर, उसके बाद मोटर वाला। ध्यान रखना है, बिल्कुल प्रॉपर फिट करना है। देख सकते हैं एकदम लेवल है, यहाँ पे स्पीड लेवल आप रख के लेवल इसका ले सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि ऊपर नीचे रखूं, और डिस्टेंस मैं आपको बता देता हूं कितना गैप रखना है। यहाँ पे एक टैप से दूसरे टैप का जो दूरी होता है दोस्तों बीच का, वो कम से कम छः इंच रखना है और मैक्सिमम आपको सात इंच रखना है। तो अभी दोस्तों ये जो मैं रखा हूँ, यहाँ से इसकी दूरी सात इंच है और यहाँ से इसकी दूरी सात इंच है। सात इंच का डिफरेंस है दो टैप के बीच की दूरी, ठीक है। उसके बाद आप देखिए ये जो लाइन आ रहा है दोस्तों, ये कोल्ड वाटर वाला ही लाइन है। देख सकते हैं एक टी देखिए दोस्तों, इसको मैं आगे लिया, यहाँ पे देखिए, उसके बाद यहाँ पे दिया मैं एक बाई आधा का ब्रास टी, ठीक है। ये जो है दोस्तों Wash basin का पॉइंट है, ध्यान रखिए दोस्तों। और कोशिश कीजिए कि यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे जो मैं ब्रास टी दिया हूँ, यहाँ पे आप ब्रास एल्बो दीजिए, क्योंकि ब्रास टी अगर फट जाता है तो रिपेयर करने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है, ठीक है, प्रॉब्लम होता है। इसलिए ब्रास एल्बो लगाएंगे तो कट करके ईजिली रिपेयर कर पाएंगे। जैसे देखिए यहाँ पे ब्रास टी का इस्तेमाल नहीं हुआ है, ब्रास एल्बो लगा है, ब्रास एल्बो फट जाता है, अगर निकालना है तो यहाँ से कट करके रिपेयर कर सकते हैं, इसको भी, इसको भी, इसको भी। इसी तरह से यहाँ भी ब्रास टी ना यूज करके ब्रास एल्बो अगर आप लगाएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। ये है दोस्तों Wash basin का पॉइंट। उसके बाद एक एल्बो लगा के बाहर में दे दिया हूँ, बाहर एक पॉइंट है, टैप लगेगा। अभी इसका हाइट मैं आपको बताऊंगा, सबका हाइट आपको कितना रखना है। इस तरह से अब पाइपलाइन यहाँ पे आता है, देख सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों एक मैं टैप दे दिया हूँ, ठीक है, क्योंकि इस एरिया में यहाँ पे दोस्तों जहाँ पे मैं खड़ा हूँ इधर आएगा इंडियन सादा सीट, उड़ीसा पेन। तो फ्रेश होने के लिए दोस्तों ये पॉइंट दिया गया है, इसका भी हाइट आपको मैं अभी बताऊंगा। उसके बाद देखिए ये पाइपलाइन इस तरह से आगे आ रहा है, एक एल्बो देखिए यहाँ पे फ्लश का पॉइंट दे दिया मैं, क्योंकि यहाँ पे आउटर फ्लश आएगा, सिस्टर्न आएगा, किसी भी तरह का फ्लश हो उसके लिए यहाँ पे पॉइंट दिया गया है। एंगल कॉक लगा के कनेक्शन Pipe के जरिए कनेक्ट किया जाएगा। तो दोस्तों ये फ्लश का हो गया सिस्टम के लिए। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों मैं दे दिया टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए। तो इस तरह से यहाँ पे Coman bathroom का Pipe fitting पूरा किया गया है। यहाँ से आप देख लीजिए इस तरह से आगे आ रहा है सब लाइन, इधर हो गया ये Wash basin के लिए। अब देखिए ये पूरा एरिया यहाँ पे खाली है, ठीक है। Pipe fitting आपको प्रॉपर करना है, ऐसा नहीं गीजर का पॉइंट यहाँ से नीचे लाऊं तो दोस्तों Pipe में होल भी हो सकता है Wash basin को फिट करते टाइम, या फिर मिरर यहाँ पे लगेगा तो मिरर में भी लगाते समय, होल करते समय Pipe में होल हो जाए। तो इस ये सब बातों का ध्यान रखना आपको। ये पूरा एरिया देख सकते हैं खाली छोड़ा हूँ मैं, ताकि जो है Wash basin भी लगे या फिर मिरर भी लगे, कुछ भी लगे तो यहाँ पे दोस्तों किसी भी तरह का होल ना हो। या फिर यहाँ पे कॉर्नर सेट अगर क्लाइंट लगाना चाहें साबुन शैम्पू रखने के लिए तो रख सकते हैं, होल नहीं होगा। ये सब चीज़ों का ध्यान रखना है Pipe फिटिंग करते वक्त। ये Coman bathroom है, Pipe फिटिंग आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से यहाँ पे किया गया है। अब दोस्तों ये जो रेड लाइन है ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, उसके बाद सबका हाइट मैं आपको बताऊंगा कि किसका कितना रखना है मिनिमम मैक्सिमम। यहाँ पे दोस्तों देखिए, यहाँ पे जब फिटिंग करते हैं ना तो रेड लाइन का बेनिफिट ये होता है, ये दिखाने के लिए नहीं है कि दिखने में अच्छा दिखेगा ये रेड रेड, ठीक है। ये जो है दोस्तों मैं आपको इसका एडवांटेज बताता हूँ क्या होता है। देखिए एक फोर्टी फाइव यहाँ पे लगा है, एक फोर्टी फाइव यहाँ पे लगा है। अब दोस्तों मुझे इस एंगल में इसको कनेक्ट करना है और इसको इस एंगल में कनेक्ट करना है। तो देखिए क्या करेंगे, ये रेड लाइन से ये जो फोर्टी फाइव है ना इसके ऊपर एक धारी होता है, रेड लाइन से ये धारी मैच करेंगे, उसके बाद नीचे वाला जो है इसको भी रेड लाइन से ये धारी मैच करेंगे। प्रॉपर फिट होगा, फिटिंग को ज़्यादा घुमाना नहीं पड़ेगा, ठीक है। अगर ये रेड लाइन ना होता है, जहाँ पे प्लेन होता है तो दोस्तों एक आइडिया नहीं मिलता है, उसको घुमाना पड़ता है, फिर यहाँ पे रख के देखना पड़ता है, तो समय लगता है। इसमें Plumber का समय जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बचता है और ग्राहक का जो फिटिंग है दोस्तों वो ख़राब होने से बचता है, इसलिए यहाँ पे ये रेड लाइन दिया गया है। दो ज्वाइंट अगर आपको करना है तो इस तरह से रेड लाइन मिला के इस तरह से कर देंगे। देख सकते हैं ये जो रेड लाइन है ना बिल्कुल फ्रंट पे मिलेगा। उसी तरह से दोस्तों यहाँ पे ये दर्शाता है कि ये जो फिटिंग है सीधा है। यहाँ से ये रेड लाइन को देख के ये धारी मिला के इस तरह से कनेक्ट करना है। उसके बाद देखिए 45 लगा है, इसको भी मैं यहाँ पे रेड लाइन से इसको मिला दिया हूँ। तो बस इसीलिए यहाँ पे दिया जाता है ताकि जो है फिटिंग को आपको घुमाना ना पड़े ज़्यादा और ईजिली इसको बहुत जल्दी से आप इसको फिट कर पाए, इसलिए यहाँ पे रेड लाइन दिया गया है। देख सकते हैं जितना भी फिटिंग है सबका जो रेड लाइन है बिल्कुल फ्रंट पे मिलेगा, आप देख सकते हैं, देख लीजिए इधर भी, उसके बाद ये सब में भी, ठीक है। फिटिंग बिल्कुल प्रॉपर तरीके से किया गया है। अब दोस्तों सबका हाइट मैं आपको एक बार बताऊंगा कि कितना रखना है। यहाँ से शुरू करते हैं, देख सकते हैं ये जो एरिया है ना, यहाँ से Toilet वाला एरिया स्टार्ट होता है। ये फ्लश का है। सिस्टम के लिए दोस्तों फ्लश का जो हाइट है कम से कम आप इसको तीस इंच, मैक्सिमम बत्तीस इंच, चौंतीस इंच रखेंगे तो भी चलेगा। लेकिन दोस्तों अभी इसका जो हाइट है ये चौबीस इंच पे रखा हूँ मैं, क्योंकि क्लियर नहीं है दोस्तों यहाँ पे इंडियन सादा सीट ही लगेगा या फिर कमोड लगेगा, इसलिए इसको मैं चौबीस इंच पे रख दिया हूँ। अगर इसको मैं ऊपर ले जाके रखता तीस इंच या फिर बत्तीस इंच पे तो कमोड पे बैठ के उसके बाद ऑपरेट करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होता, इसलिए इसको मैं रख दिया हूँ चौबीस इंच पे अभी है ये, ठीक है। तो फ्लश का पॉइंट आप 24 इंच से लेके दोस्तों 32 इंच 34 इंच तक रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कनेक्शन Pipe से कनेक्ट करके दिया जाता है फ्लश में। उसके बाद आप देखिए ये दोस्तों मैटर करता है, इसका हाइट फिक्स होता है। ये जो टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए है, इसका हाइट कम से कम आप रखेंगे चौदह इंच पे, मैक्सिमम इसको आप रखेंगे सोलह इंच पे। अभी मेरी कंडीशन में इसको दोस्तों मैं रखा हूँ सोलह इंच पे। अब देखिए इस तरह से ये आगे आ रहा है, देखिए अब यहाँ पे तीन टैप दिखाई दे रहा है दोस्तों। ये वाला जो है ना ये हॉट वाटर के लिए है और ये वाला दोस्तों कोल्ड वाटर वाला सप्लाई लाइन है, टैंक से आएगा पानी इसमें। और ये वाला जो आप देख रहे हैं मोटर वाला है। अब मैं आपको बता देता हूँ मोटर का यहाँ पे क्यों दिया गया है। देखिए मोटर का जो पाइपलाइन है दोस्तों, यानी कि पॉइंट इसलिए Bathroom के अंदर दिया गया है ताकि जो है नेचुरल पानी मिले, ठीक है। नेचुरल का मतलब दोस्तों गर्मी में नेचुरल के हिसाब से पानी यहाँ पे हल्का सा ठंडा मिलेगा, क्योंकि टैंक का पानी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है गर्मी में, इसलिए यहाँ पे दिया गया है ताकि जो है गर्मी में हल्का सा ठंडा मिले। उसी तरह से दोस्तों ठंडी में भी मैटर करेगा, ठंड में टैंक का पानी काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो जाता है और अगर मोटर का पॉइंट Bathroom में आप देंगे तो हल्का सा गर्म मिलेगा नेचुरल के हिसाब से, इसलिए यहाँ पे ये मोटर का पाइपलाइन यहाँ पे दिया गया है। अब तीनों का हाइट मैं बराबर रखा हूँ, देख सकते हैं, ठीक है। हाइट मैं आपको बताता हूँ फ्लोर से कितना रखेंगे। टाइल्स वाले फ्लोर से जो पीछे मैं बताया हूँ वो सबका हाइट टाइल्स वाले फ्लोर से ही बताया हूँ। अभी देखिए फर्श यहाँ पे बना नहीं है, टाइल्स वाले फ्लोर से दोस्तों ये तीनों का जो हाइट है ना कम से कम आप रखेंगे बत्तीस इंच पे, मैक्सिमम इसको आप रखेंगे चौंतीस इंच पे, ठीक है। अभी इसको मैं रखा हूँ दोस्तों बत्तीस इंच पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं Shower को ऑन ऑफ करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे ये कंसील्ड दिया गया है। इसका जो हाइट है दोस्तों मिनिमम हाइट आप रखेंगे फोर्टी टू इंच पे और मैक्सिमम हाइट 44 इंच पे, यानी कि कम से कम बयालीस इंच और मैक्सिमम चौवालीस इंच पे इसको रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आता है ये Shower वाला। Shower का हाइट तो मैं आपको पहले ही बता दिया हूँ, एक बार फिर मैं रिपीट करता हूँ। इसका जो हाइट है दोस्तों Shower का कम से कम इसको आप छः फीट पे रखेंगे, मैक्सिमम सात फीट पे रखेंगे। सात फीट पे रखने का फ़ायदा ये दोस्तों ये है कि कोई आदमी अगर छः फीट का है तो उसको भी नहाने में दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद अब ये गीजर का पॉइंट है। गीजर का जो पॉइंट का हाइट है दोस्तों कम से कम हाइट छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम सात फीट रखेंगे। अभी दोस्तों इसको मैं साढ़े छः फीट पे रखा हूँ। और ध्यान रखिए राइट साइड में कोल्ड वाटर, लेफ्ट साइड में हॉट वाटर। और विशेष ध्यान आपको ये रखना है कि हॉट वाटर में दोस्तों आपको पौना इंच या फिर आधा इंच का ही Pipe डालना है, एक इंच का नहीं डालना है। और साथ ही एक बात और ये ध्यान रखना है, ये जो Shower है ना, Shower में आउटलेट में दोस्तों कभी भी एक इंच का Pipe भूल के नहीं डाल लगाना है, नहीं तो प्रेशर इसमें भी कम ज़्यादा कम ज़्यादा करके आएगा, Shower का प्रेशर लो हो जाएगा। देख सकते हैं इसको मैं रिड्यूस करके यहाँ पे यहाँ तक एक इंच आता है, उसके बाद यहाँ से पौना हो जाता है पूरा। प्रेशर पूरा बढ़िया आएगा इस Bathroom में, प्रॉपर फिटिंग हुआ है। इस तरह से इस Bathroom का पूरा फिटिंग दोस्तों कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों इस Coman bathroom का Cpvc pipe fitting का वीडियो पूरा हुआ। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और उम्मीद करता हूँ जो कुछ भी मैं आपको एक्सप्लेन किया हूँ सब कुछ समझ में आया होगा। समझने में कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन टाइप करिए, उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा मैं। और साथ ही दोस्तों आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी सभी आगे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो।
तो दोस्तों इस video में बस इतना ही। इस video में मुझे आपको ये अवेयर करना था कि Coman bathroom का जो Cpvc pipe fitting है दोस्तों प्रॉपर तरीके से कैसे करेंगे ताकि जो है प्रेशर डिक्रीज ना हो, प्रेशर काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे दोस्तों ये जो डिज़ाइन आप देख रहे हैं इस तरह से मैं आपको दिखाया हूँ डिज़ाइन। दोस्तों अगर आपको पसंद आता है तो इस तरह से आप भी डिज़ाइन कर सकते हैं, अपने Bathroom में फिटिंग कर सकते हैं या Plumber को बता सकते हैं कि इस तरह से Pipe fitting करो, ठीक है। बस इस video में इतना ही, मैं फिर मिलूंगा किसी अगले video में एक नए टॉपिक के साथ।